हेलो गाइस, आज अगेन मैं आपके साथ हूँ एक नए वीडियो के साथ। ये एक two tier anniversary special three K G का केक है विथ ओरिजिनल फ्लावर्स एंड ये chocolate Nutella flavour में बनने जा रहा है और आप देख सकते हैं सिंपल में कितना ब्यूटीफुल वो केक दिख रहा है और ये जो नटेला फ्लेवर है वो बहुत अमेजिंग लगता है। अगर आपको अपने कस्टमर को कुछ नया फ्लेवर ट्राई करने के लिए देना है तो एक बार ये वाला फ्लेवर उनको बताइए, उनको सच में बहुत पसंद आएगा। तो देखिए चलते हैं हमारे केक की तरफ। उसके लिए यहाँ पे मैंने दो अलग अलग स्पंज लिए हैं चॉकलेट के। ये मैंने सेवन इंच में बनाया हुआ है जिसको मैंने फाइव हिस्सों में कट कर लिया है नियरली। और ये जो है छोटा वाला, ये मैंने फाइव इंच केक टिन में बनाया है, इसके भी मैंने पाँच हिस्से कट कर लिए हैं। यहाँ पे मैंने सिंपल शुगर सिरप लिया है, आप चाहो तो नॉर्मल वाटर ले सकते हो, कितना मीठा पसंद है उसके ऊपर आपका ये डिपेंड करेगा। थोड़े से बादाम के पीसेस मैंने लिए हैं और ये है मेरा नटेला। आप रेडीमेड चाहो तो यूज़ कर सकते हो, इवन नटेला आप अपने घर पे भी बना सकते हो। तो आप हेज़लनट ले सकते हो या फिर बादाम के पीसेस ले सकते हैं, मगर ये जो फ्लेवर है ये बहुत अमेजिंग लगेगा। उसके साथ यहाँ पे मैंने डच क्रीम ली है और सबको पता है, मैंने बहुत सारे वीडियो में बताया उसको कैसे बनाना है। व्हिप क्रीम में मैंने चॉकलेट गैनेश मिक्स कर दिया है। तो चलते हैं वन बाय वन लेयर्स की तरफ। तो ये सबसे पहले मैंने नीचे वाला जो बेस लिया है वो चौदह बाय चौदह का है, ताकि मुझे काफ़ी अच्छा स्पेस मिले। और यहाँ पे मैंने हमारा ये बड़ा वाला बेस रख दिया है। सोकिंग करने के बाद यहाँ पे मैंने क्रीम लगा ली है। जो नटेला है वो मैंने यहाँ पे डाल दिया है और आप चाहो तो स्पून से या फिर स्पैचुला से आप इसको इक्वली स्प्रेड कीजिए ताकि इसका जो टेस्ट है वो हमें पूरी तरीके से अच्छे से लेयर में आए। ऊपर से आप हेज़लनट के टुकड़े या फिर बादाम के पीसेस डाल सकते हैं। सेम तरीके से मैंने इसके ऊपर दूसरी लेयर रख दी है। सोक कर लेते हैं। यहाँ पे मैं बहुत कम सोकिंग कर रही हूँ क्योंकि जो मेरे कस्टमर हैं उन्होंने बोला कि उनको ज़्यादा मॉइस्ट केक पसंद नहीं है। और आप देख सकते हैं इसको मैंने पूरी तरीके से वन बाय वन साइड से भी कवर कर लिया है, जो मैं हमेशा बोलती हूँ। इसके ऊपर हम लोग अगेन नटेला डाल देते हैं और इसको भी स्प्रेड कर लेते हैं इस तरीके से। उसके ऊपर मैं स्प्रेड कर लेती हूँ हमारे बादाम के पीसेस और इसी तरीके से मैं बाकी सारी लेयर्स लगा लेती हूँ। और देख सकते हैं आप यहाँ पे मेरे ये पूरे लेयर्स लगा के पांचों लेयर्स मेरी ख़त्म हो चुकी है और मेरा ये डच क्रीम से केक भी पूरी तरीके से कवर हो चुका है। सबसे पहले इसको हम लोग फ्रीज़ में सेट करने के लिए हाफ आवर्स के लिए रख देते हैं। तब तक जब तक ये केक सेट हो रहा है हम हमारे छोटे केक के ऊपर चलते हैं, जो कि हमारे ऊपर सेकंड लेयर बनने जा रही है। सेम तरीके से हमें इसको भी बनाना है, नटेला के साथ उसको स्प्रेडिंग करनी है। और एक बार तो मैं बोलूँगी गाइज़ ये अपने कस्टमर को ज़रूर दीजिए और इवन आप भी ट्राई कीजिए, क्योंकि chocolate cake, Dutch cake, black forest, chocolate truffle ये तो वैसे भी कॉमन फ्लेवर है और कस्टमर को हमेशा कुछ ना कुछ नया रिक्वायर्ड होता है, तो इनको ये वाला फ्लेवर ज़रूर सजेस्ट कीजिए।
और अकॉर्डिंगली उसका आप प्राइस डिसाइड कर सकते हैं, क्योंकि उसमें साथ नटेला का भी प्राइस ऐड होगा, आप जो ड्राई फ्रूट्स ऐड कर रहे हो उसका भी प्राइस ऐड होगा। तो जो नॉर्मल आप चॉकलेट केक का प्राइस लेते हो उसके अकॉर्डिंगली थ्री हंड्रेड रुपीज़ इसको एडिशन करके आप इस केक का चार्ज रख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने बाकी के लेयर्स भी सेम तरीके से सेट कर ली है और आप देख सकते हैं केक को मैंने पूरी तरीके से बना लिया। वन पॉइंट आपको यहाँ पे याद रखना है, जैसे छोटी लेयर थी फाइव इंच वाली, ऊपर से पाँच लेयर एक के ऊपर एक आई है, इसलिए मैंने यहाँ पे टूथपिक के हेल्प से इसको सेट कर लिया है और इसको भी हम लोग फ्रीज़ में सेट करेंगे। सेफ्टी बहुत इंपॉर्टेंट होती है केक की। दूसरी तरफ हम लोग जाते हैं क्योंकि हमें यहाँ पे पीच कलर कॉम्बिनेशन बनाना है according to requirement. Three is to one का यहाँ पे प्रोपोर्शन रहेगा रेड और येलो कलर का। और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, चाहे तो स्पैचुला और चाहे तो आप बीटर मशीन, जो भी आपको करना है। परफेक्ट पीच कलर आपको यहाँ पे मिल गया है और आप देख सकते हैं कितना परफेक्टली वो मिक्स भी हो चुका है। अभी इस केक को हमें क्या करना है, इससे कवर करना है। तो जस्ट हैव अ लुक, मेरा केक बहुत अच्छे से सेट हो चुका है और बिल्कुल हल्के हाथ से आपको ये पीच कलर का कॉम्बिनेशन जो है व्हिप क्रीम का वो यहाँ पे लगाना है। बिल्कुल प्रेस नहीं करना है ताकि जो अंदर की डच क्रीम है वो आपके स्पैचुला को लगे ना। तो आप देख सकते हैं मेरा केक पूरी तरीके से कवर हो चुका है। हल्का मैं एक ट्रायंगुलर स्क्रैपर लिया है और बहुत हल्के तरीके से मैं इसको प्रेस कर रही हूँ क्योंकि मुझे ज़्यादा डिज़ाइन नहीं, बिल्कुल सिंपल लाइनिंग चाहिए, just as this beautiful lines. Okay, now keep is also in a fridge. Move towards हमारा लिटिल छोटा सा वाला पार्ट ऊपर वाला, उसको भी मैंने सेट करने के लिए रख दिया था और आप देख सकते हो उसको भी मैंने धीरे धीरे कवर कर लिया है। उसको भी स्क्रैपर से हम लोग कवर करके इसको भी बना लेते हैं। परफेक्ट, दोनों हमारे बनके एकदम रेडी है। इसको भी सेट कर लेते हैं। दोनों केक हाफ हाफ आवर के लिए सेट हो चुके हैं। माउंट करने के पहले आपका केक सेट होना बहुत ज़रूरी है। देखिए मैं कितनी ईजीली उसको उठा सकती हूँ क्योंकि हमारे केक सेट है इसीलिए। तो बिल्कुल धीरे से इसको उठाना है। देखिए मैंने यहाँ पे पैलेट नाइफ़ का यूज़ किया, हल्के से दबा के पैलेट नाइफ़ को बाहर की ओर खींचना है दिस वे. जो मेरे हाथ में इसे डॉवेल्स बोला जाता है क्योंकि ये टू लेयर का केक है, ऊपर से काफ़ी हाइटेड है। दूसरी चीज़, ये केक ट्रैवल होने वाला है हाफ आवर डिस्टेंस के लिए, तो यहाँ पे इसको केक को हमेशा सिक्योर करना बहुत ज़रूरी होता है। तो यहाँ पे मैं ये लकड़ी के जो डॉवेल्स है वो यूज़ कर रही हूँ। मैंने अकॉर्डिंगली हाइट उसको ऑलरेडी कट कर लिया है। This way perfect. अब आपका केक ना ही स्लाइड होगा और जैसे कि एज इट इज़ वो रहेगा। Nine N forty six number की नोज़ल यहाँ पे मैंने ले ली है और आप देख सकते हैं ब्यूटीफुल सिंपल तरीके से मैं यहाँ पे डिज़ाइन बना रही हूँ। आप चाहो तो स्टार्स बनाओ, आप चाहो तो बॉर्डर बनाओ या फिर आप एज इट इज़ भी रख सकते हो। It's completely your choice guys.
नाउ. और आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा ये वर्क फिनिश हो चुका है and it's simply looking great. और ये मेरे ओरिजिनल रोज़ फ्लावर्स हैं और इसको मैंने क्या कर लिया है, नीचे से जो फ्लावर्स के डेट होती है उसको मैंने एल्यूमिनियम फॉइल से सिक्योर कर लिया है। और आप देख सकते हैं वन बाय वन मैं उसको किस टाइप से स्टिक कर रही हूँ। You can use original flower, you can use any artificial flowers, it's completely your choice. Leaf को भी मैंने इसको अच्छे से कट कर लिया है ताकि इसका जो लुक है वो पूरी तरीके से ओरिजिनल आए। और आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं पर्ल्स के जो स्प्रिंकल है वो ऐड कर रही हूँ, थोड़े से बड़ा साइज़ और छोटा साइज़, जैसे मैंने दो सिलेक्ट कर लिया इसको। अभी मैं छोटे छोटे इससे इसको भी साइड बाय साइड कर लेती हूँ और एक सिंपल सा उसको इस सेम हैप्पी anniversary का टैग जो उसको सूट हो जाए हमारे फ्लावर्स को, वो मैंने यहाँ पे चूज़ कर लिया है। And your beautiful cake is ready. और आप देख सकते हैं सिंपल में ये केक कितना सुंदर लग रहा है। एंड हल्का मैंने ऑरेंज हल्का पिंक कलर का स्प्रे अल्टरनेटली स्प्रे कर दिया है। और आप देख सकते हैं आपका ब्यूटीफुल सा chocolate Nutella Cake बनके रेडी है। होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मेरे वीडियो को like कीजिए, share कीजिए, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं ऐसे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.